इंडियन नर्सिंग काउंसलिंग के अध्यक डॉक्टर टी दिलिपकुमार ने कहा कि डिप्रेशन और मेंटल दिसोर्टर सोसाइट का सबसे बड़ा कारण बन रहा है साइट्रिक नर्सिस डिप्रेशन के शिकार लोगों के सोसाइट की प्रवति को रोकने में एहम भूमिका निवाती है उन्होंने कहा कि साइट्रिक नर्सिस की संक्या जितनी अधिक होगी उतने ही लोगों को बचाया जा सकेगा डॉक्टर टी दिलिप कुमार शुकरवार को इंडियन ससाइटी ओफ साइक्रेट्रिक नर्सिस के 19 वी सलाना कॉन्फरेंस आई एसपी एंसी 2020 के उधगाटक समारों में बोल रहे थे कॉन्फरेंस टी एमियों में आयुजित हो रही है कॉन्फरेंस के 10 सत्र हुए स्वाकत सत्र में चंडिगड की रिटायर पेचार्या टॉक्टर संध्या गही को आई एसपी एंड की ओर से फेलोशिप अवोर्ड दिया गया आई एसपी एंड की वेबसाइट और दो पत्रिकाएं भी लौंच की गई आई एसपी एंड की प्रेजिडेंट डॉक्टर रिटिमा ने स्वासाइट के कारूनों और डिप्रेशन पर विस्तार से प्रकास डाला युवाओं, ग्रामेंड, महिलाओं, पिशोरों और ग्लोवल इस तरपर पुर्शों को आत्महत्या का चुनाव करते देखा गया है दहेज, घरेलू, हिंसा, बिद्वा या तलाग बिरोजगारी सुसाइट के प्रमुक कारण बन रहे हैं डॉक्टर के रिदिमा, डॉक्टर जी रादा किष्णम, डॉक्टर संद्या गुपतर, डॉक्टर के एन जैन्ती, डॉक्टर जी, बाला मुर्गर, डॉक्टर शिरीनी वासन ने रूल आफ नर्स इंसोसाइट प्रिवेशन पर मंतन किया वक्ताओं ने कहा कि, डॉक्टर जी, अजार नर्सों का चुनाऊ करेगा, जिसकी आयू 35 परसे कम होगी, चैनित नर्स सम्मानित की जाएंगी उद्गाटन पर T.M.U के College of Nursing की ओर से निर्देशक Admission S.P.J.N. Medical College के प्रिंसिपल डॉक्टर शेह मुली दर्टा, Dental College के पैचारे डॉक्टर मनीश गोयल, निर्देशक फार्मेसी, प्रोफेसर केके जार, निर्देशक चात कल्याण, प्रोफेसर M.P. सिंग, डॉक्टर अधि प्रियासी जोरी ने किया